नमस्कार दोस्तों दोस्तों अगर आपको भी call ended की प्रॉब्लम आ रही है, जब भी आप किसी को कॉल करते हो और अगर आपको call ended की प्रॉब्लम आती है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हो, चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, जैसे ही मैं कॉल करता हूँ किसी को भी, मेरा कॉल एंड हो जाता है, मुझे call ended की प्रॉब्लम आ रही है तो मैं इसे कैसे ठीक कर सकता हूँ जिससे आपको भी कुछ प्रॉब्लम नहीं आए। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ, अगर आपको भी call ended की प्रॉब्लम आ रही है तो आप कैसे ठीक कर सकते हो। तो सबसे पहले तो यहाँ से हम कॉल डायलर पर में से बाहर निकल जाते हैं और यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले अपने फ़ोन को एक बार एरोप्लेन मोड में डाल के हटाना है। तो मैं यहाँ पर मेरे फ़ोन को एरोप्लेन मोड में डाल देता हूँ। एरोप्लेन मोड में डालने के बाद मैं एरोप्लेन मोड में से हटा देता हूँ। अब दोस्तों अब अगली सेटिंग्स आपको क्या करना होगा, आपको सेटिंग्स पर चले जाना है, mobile सेटिंग्स पे, और यहाँ पर आपको SIM card and mobile network का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सारी सेटिंग्स देख लेना है कि कुछ भी डिसेबल तो नहीं है, सारी इनेबल होनी चाहिए दोस्तों। जब भी आपकी यह प्रॉब्लम सॉल्व होगी। तो मुझे jio की सिम में प्रॉब्लम हो रही है तो मैं jio की सिम पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर आपको एक बार सारी सेटिंग्स देख लेना है, करेक्ट सेटिंग्स कर लेना है, सारे इनेबल्स कर लेना है ऑप्शंस को, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि अगर कोई सेटिंग्स इनेबल नहीं है तो आपको call ended की प्रॉब्लम आती है और आप किसी को भी कॉल करते हो तो वह कॉल नहीं लगता है दोस्तों। तो आपको सारी सेटिंग्स देख लेना है, करेक्ट सेटिंग्स कर लेना है, एक बार इनेबल कर लेना है। तो मेरी सारी सेटिंग्स इनेबल है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि क्या मेरी call ended की प्रॉब्लम सही हुई या फिर नहीं हुई। तो यहाँ पर मैं किसी को कॉल करता हूँ और आपको बताता हूँ jio की सिम पर मुझे प्रॉब्लम आ रही थी तो मैंने jio की सिम से कॉल किया और यहाँ पर देख सकते हो मेरी call ended की प्रॉब्लम बिल्कुल सही हो चुकी है, बिल्कुल फिक्स हो चुकी है प्रॉब्लम। तो दोस्तों बस आज की इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं हमारे किसी अगली वीडियो के साथ। तो वापस चैनल पर पहली बार आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना।